Hello friends, welcome back to my channel. मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में साझेदारी का बताया था और इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ ये royalty account से रिलेटेड है। और जो royalty account होता है उसमें मैंने आपको बताया था कि रॉयल्टी क्या होती है और क्या-क्या उसकी जो भी सारे तत्व वगैरह और रॉयल्टी के प्रकार मतलब अधिकार शुल्क के प्रकार वगैरह मैंने आपको बता दिए थे। और अधिकार शुल्क की जो राशि खाते होते हैं वो किस टाइप से बनाए जाते हैं ये मैं आपको आने वाली वीडियोस में बताऊंगी। इस वीडियो में बताऊंगी थोड़े से उसकी कुछ बेसिक फंडामेंटल्स जो होते हैं तत्व कि उसकी क्या-क्या पार्ट्स होते हैं, ठीक है। तो जैसे हम रॉयल्टी करते हैं, आपको जैसा कि मैंने बताया था रॉयल्टी मतलब होता है अधिकार शुल्क। कोई भी हम खदान पट्टा या फिर कुछ भी हम ज़मीन वगैरह ये सब हम अधिकार शुल्क की राशि पर लेते हैं, अधिकार शुल्क पर लेते हैं, तो उसमें बहुत सारे होते हैं जैसे कि कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे कि पट्टा देने वाला होता है, यानी कि जो मालिक होता है उस, जैसे हम लोगों ने कोई ज़मीन ली है अधिकार शुल्क पे या तो फिर हमने कोई खदान ली है, तो उस खदान का जो असली मालिक है वो कौन होता है, भूस्वामी होता है, ठीक है। जो भूस्वामी होता है यानी कि पट्टा देने वाला, मतलब कि जो उस ज़मीन का असली मालिक है, जो पट्टा देने वाला है। अधिकार शुल्क पे कौन दे रहा है, अधिकार शुल्क में हम कोई भी खदान किराए से ले, मतलब किराए से नहीं बोलेंगे इसको, अधिकार शुल्क पे ले रहे हैं, तो उसमें एक पट्टा देने वाला है, ठीक है। वो देने वाला कौन है, तो वो कहलाएगा पट्टा देने वाला। भूस्वामी मतलब जो पट्टा देता है, जो हमें ज़मीन किस पे देता है, लीज पर देता है, ठीक है। ज़मीन खदान या जो भी हम लेते हैं अधिकार शुल्क पर, तो वो देने वाला क्या कहलाता है, भूस्वामी या पट्टा देने वाला, उसको हम इंग्लिश में बोलते हैं लैंडलॉर्ड, ठीक है। अब सेकंड है हमारे पास पट्टेदार या पट्टा लेने वाला। अब वो उसने जैसे कुछ भी हम अधिकार शुल्क पे ले रहे हैं तो हम क्या हो गए, हम ले रहे हैं तो हम पट्टा लेने वाले हो गए, यानी कि हम क्या हो गए, लीज हो गए। और जो दे रहा है हमको वो क्या हो गया, पट्टा देने वाला, उसको हम बोलते हैं पट्टा देने वाला या भूस्वामी, ठीक है। अब थर्ड है हमारे पास अधिकार शुल्क की रकम। अब हम अधिकार शुल्क पे तो हमने उसको ले लिया है, ठीक है। अब हमने उसको खदान को लिया है, क्यों लिया है, हम उस पर बिजनेस करेंगे, उसमें जो भी खनिज होगा हम उसे बेचेंगे, जो भी करना है उस पर उत्पादन करेंगे या उस ज़मीन को हम कुछ भी कर सकते हैं। तो उस उस अधिकार शुल्क की रकम, जैसे हम उस हम हम सामने भूस्वामी से हम जब पट्टा ले रहे हैं तो उसको हमें कुछ अमाउंट तो पे करना पड़ेगा, तो वो अमाउंट क्या कहलाता है, अधिकार शुल्क की रकम, अमाउंट ऑफ रॉयल्टी, ठीक है। अब फोर्थ है हमारे पास न्यूनतम किराया। अब न्यूनतम किराया में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, तो कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। न्यूनतम किराया मतलब ये होता है कि मतलब इसको इंग्लिश में बोलते हैं मिनिमम रेंट। प्रारंभ के वर्षों में कम उत्पादन के कारण भूस्वामी अनुबंध में शर्तों के द्वारा न्यूनतम किराया लेने का निश्चित कर लेता है, ठीक है। अब मैं आपको इसको सिंपल लैंग्वेज में बताऊं कि जो जैसे हम लोगों ने कोई खदान ली है, ठीक है, अब उसने मिनिमम रेंट कुछ भी रखा हो, जैसे उसको मतलब मंथली देना है या ईयरली देना है, जैसे मंथली अगर उसको टेन थाउजेंड देना है अधिकार शुल्क की रकम में, तो वो क्या करेगा कि उस अगर मान लो कि स्टार्टिंग में अगर जैसे नया नया हमने खदान दिया है, ठीक है, अधिकार शुल्क पर, तो स्टार्टिंग में तो उसमें वो नहीं आएगा, आप जैसे उत्पादन नहीं होगा, कभी होता है कि मतलब उसको खोदते खोदते ज़्यादा टाइम लग जाता है, उत्पादन होता ही नहीं है, पहले उत्पादन होने में पैसा कमाने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो इस दर से जो पट्टा देने वाला है वो क्या करता है कि एक फ़िक्स अमाउंट कर देता है कि आपको इतना तो देना ही देना है मिनिमम रेंट, ठीक है, आपको इतना तो देना ही देना है। उसके बाद अगर उत्पादन होता है तो वो वो राशि अलग से आपको देना है, बट ये कंपलसरी देना होता है। मिनिमम रेंट जो होता है ये क्या होता है, ये कंपलसरी देना होता है। मतलब कि प्रारंभ के वर्षों में कम उत्पादन के कारण, जैसे स्टार्टिंग में हो सकता है कभी कभी तो स्टार्टिंग से ही उत्पादन फुल रहता है, लेकिन कभी कभी किसी वजह से इस प्रारंभ के वर्षों में कम उत्पादन होने के कारण भूस्वामी अनुबंध में शर्तों के द्वारा न्यूनतम किराया लेने का निश्चित कर लेता है, ठीक है। जो भी हम रॉयल्टी रॉयल्टी लेते हैं, किसी रॉयल्टी पर हम कुछ भी लेते हैं अधिकार शुल्क पर, तो वो जो देने वाला होता है जिसे हम लेते हैं और हमारे बीच में एक अनुबंध होता है, ठीक है, एक कानूनी कार्रवाई होती है, सारे मतलब लिखित होती है और ये प्रूफ के साथ होती है कि हमने ये इससे अधिकार शुल्क पर लिया है और इतना रॉयल्टी, इतना अधिकार शुल्क हमें देना है और इतना मिनिमम रेंट देना है और इतने टाइम के लिए हम ले रहे हैं, ये सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई मौजूद रहती है। अनुबंध होता है, ठीक है। अनुबंध मतलब होता है कि एग्रीमेंट हो जाता है, ठीक है। और अनुबंध में जो भी हम लोग उस दरमियान जितनी भी हमें शर्तें डालना है हम अनुबंध में डाल सकते हैं कि भैया हमारी ये ये शर्तें हैं, अगर आपको मंजूर है तो आप हमारी अधिकार शुल्क की जो है उसको कबूल कीजिए, ठीक है। तो उसमें ये लोग है ना न्यूनतम किराया लेने का निश्चित कर लेते हैं अनुबंध में ही कि इतना आपको न्यूनतम किराया कंपलसरी देना है, मतलब देना है, ठीक है। अधिकार शुल्क की राशि तो देना ही है, बट उत्पादन स्टार्टिंग के जो कुछ टाइम है, मंथ्स हैं, ईयर्स है, उस उनमें कभी-कभी जो है उत्पादन नहीं होता है, तो उसमें मिनिमम रेंट की राशि फ़िक्स की जाती है। ये तो मतलब ये तो सभी लोग करते हैं। उसके बाद आता है हमारा जो फिफ्थ है लघु कार्य। लघु कार्य कब कार्य होता है, मतलब इस ये जो सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें हमें जब हम रॉयल्टी के अकाउंट्स बनाएंगे उसमें ये सारी चीज़ें हमें काम आएगी। तो ये सब चीज़ें होती क्या है ये आपको पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको ये सारी चीज़ें पहले बता रही हूँ, ठीक है। ये टोटल सिक्स पॉइंट है, हम फोर कर चुके हैं, अब फिफ्थ में बता रही हूँ। तो लघु कार्य की जो राशि होती है इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं शॉर्ट वर्किंग। शॉर्ट वर्किंग क्या होता है, जब मिनिमम रेंट बड़ा होता है रॉयल्टी से, इसको आप ऐसा भी नोट कर लेना कि जब minimum minimum rent is greater than royalty, तो मिनिमम रेंट यानी कि न्यूनतम किराया, जब न्यूनतम किराया रॉयल्टी से ज़्यादा होता है तो क्या होता है, लघु कार्य उत्पन्न हो जाता है। जैसे जब हम खाते बनाएंगे, ठीक है, तो खाते बनाते टाइम हमें ये चीज़ देखने को मिलेगी, मैं आपको और अच्छे से समझा दूँगी उस टाइम पर कि इसका इस इसको कब इस्तेमाल करना है, ठीक है। अभी आप सिर्फ इतना समझ लो कि जब मिनिमम रेंट ज़्यादा होता है रॉयल्टी से, रॉयल्टी क्या होती है, अमाउंट ऑफ रॉयल्टी, कि भैया हमने इतना फिक्स किया है, जैसे हमने कोई खदान ली है या कोई ज़मीन ली है तो हमने फ़िक्स किया है कि हम आठ हज़ार रॉयल्टी देंगे, ठीक है, आठ हज़ार मंथली रॉयल्टी देंगे और मिनिमम रेंट हमने क्या फिक्स कर लिया, दस हज़ार। तो उस उस दरमियान ये चीज़ें उत्पन्न होती है लघु कार्य की राशि, ठीक है। मिनिमम रेंट जब दस हज़ार है, मतलब हमने सोच लिया कि मिनिमम रेंट उसने अनुबंध में लिख दिया कि दस हज़ार है और रॉयल्टी कितनी है, आठ हज़ार है, तो शॉर्ट वर्किंग कितनी हो जाएगी, दो हज़ार, यानी कि दो हज़ार जो है वो लघु कार्य की राशि उत्पन्न हो जाएगी। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब सिक्स्थ है हमारा आधिक्य, ठीक है। तो ये जो आधिक्य होता है ये क्या होता है, इसको हम बोलते हैं इंग्लिश में एक्सेस। जब मिनिमम रेंट छोटा होता है रॉयल्टी से, यानी कि जब शॉर्ट वर्किंग में आपने देखा कि मिनिमम रेंट बड़ा होता है रॉयल्टी से, ठीक है, तो ये लघु कार्य की राशि उत्पन्न होती है। लेकिन जब हम जब एनालिस्टिक टेबल बनाएंगे रॉयल्टी अकाउंट्स बनाते टाइम, तब आपको ये और अच्छे से मैं समझा दूंगी। और ठीक है, और आधिक्य क्या होता है, इसका अपोजिट होता है। जब मिनिमम रेंट बड़ा होता है रॉयल्टी से तो लघु कार्य होता है, लघु कार्य की राशि उत्पन्न होती है, और जब मिनिमम रेंट छोटा होता है रॉयल्टी से तो आधिक्य की राशि उत्पन्न होती है, ठीक है। हमें जब एक्सेस निकालना होता है तो क्या देखते हैं हम, रॉयल्टी माइनस मिनिमम रेंट। यहाँ पे मिनिमम रेंट माइनस रॉयल्टी हुआ है। तो ये इस टाइप से हमें कुछ चीज़ें जो है ये पता होनी चाहिए, तो मैंने आप लोगों को ये समझा दिए। अब हम जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम रॉयल्टी अकाउंट्स बनाएंगे, ठीक है। मैं आपको एनालिस्टिक टेबल वगैरह और उसकी जो जनरल एंट्रीज़ वगैरह जो थोड़ा बहुत मुझे लगता है कि जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, ठीक है। और मेरी अगर आपको कोई भी डाउट रहता है, कोई सजेशन रहता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.